राजा सोचने लगे अभी दोपहर का समय है। यकीनन बीरबल खाने के बाद सोने की तयारी में होगा। चलो आज उसकी बात को गलत साबित किया जाए। यह सोच कर उन्होंने एक सेवक को आदेश दिया की इसी वक्त बीरबल को दरबार में उपस्थित होने का संदेश दिया उन्होंने सेवक से कहा तुम थोड़ी देर रुको मैं कपड़े बदल कर तुम्हारे साथ ही चलता हूँ। अंदर जाकर बीरबल ने अपने लिए एक तंग पजामा चुना। पजामा तंग था तो उसे पहनने के लिए उन्हें बिस्तर पर लेटना पड़ा। पजामे को पहनने का बहाना कर वे थोड़ी देर बिस्तर पर ही लेटे रहे और फिर सेवक के साथ दर्बार की ओर चल दिये। दर्बार में राजा बीरबल की ही राह देख रहे थे। उनके वहां पहुचते ही राजा ने पूछा क्यों बीरबल आज खाने के बाद लेटे थे या नही बीरबल ने जवाब दिया जी महराज जरूर लेटा था ये सुनकर राजा को बहुत गुस्सा आया उन्होंने बीरबल से पूछा इसका मतलब ये है कि तुमने मेरे आदेश का असम्मान किया तुम उसी समय मेरे सामने क्यों उपस्थित नहीं हुए इसके लिए मैं तुम्ह से इस बारे में पूछ सकते हैं हाँ ये अलग बात है कि मुझे इस तंक पजामे को पहनने के लिए बिस्तर पर लेटना पड़ा था बीरबल की इस बात को सुनकर अकबर हसे बिना रह न सके और उन्होंने बीरबल को दरबार से जाने दिया कहानी से सीख इस कहानी से हमें य नेक मुसीबतों से बचा सकता है झाल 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 झाल